नमस्कार, ज्योतिष राटके में बहुत बहुत स्वागत है आपका। लगभग लास्ट स्टेज तक आ गए हैं। राहु पीड़ित होने पर क्या फल देता है और इसके लक्षण क्या हैं, इसकी जानकारी आज लेकर के आए हैं। फटाफट अंदाज में बताएंगे, लेकिन ये भी बता देते हैं, मुलाकात करने का समय आप मुंबई में ले सकते हैं। मुंबई कर जितने भी हैं, अगर मिलना चाहते हैं, कुंडली विश्लेषण करवाना चाहते हैं, अपने आने वाले कल के विषय में सटीक जानकारी चाहते हैं, भाग्य बदलवाने नहीं आना है, जानने आना है, जानकर संवारने आना है। तो अवसर है आपके पास मुलाकात करने का। दिया गया नंबर आपके लिए है। अपना नाम, शहर का नाम, मुंबई लिख करके हमें व्हाट्सएप कर दीजिए, पूरी जानकारी आप तक प्रेषित की जाएगी। व्हाट्सएप नंबर्स आपके सामने स्क्रीन पर ही फ्लैश होते रहते हैं। तीन नंबर हमारे हैं। चर्चा राहु की कर रहे हैं। राहु वर्तमान समय में मिथुन राशि में चल रहा है। उच्च राशि माना जाता है, मजबूत राशि माना जाता है। धनु में नीच का हो जाता है, कन्या में मूल त्रिकोण माना जाता है। तरह तरह की धारणाएं होती हैं। राहु एक छाया ग्रह है, शनि जैसा फल देता है और सदैव वक्री चलता है। तीस से लेकर के तीस पर इसका जन्म होता है। जब ये किसी राशि में प्रवेश करता है तो तीस डिग्री पर प्रवेश करता है और होते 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 एक डिग्री पे इसकी शून्य डिग्री आते आते इसकी मृत्यु होती है और फिर तीस डिग्री पर अगली बैक राशि में प्रवेश करता है। जैसे अभी वर्तमान में मिथुन में चल रहा है, अब ये वृषभ में जाएगा, तीन नंबर से दो नंबर में जाएगा। बाकी ग्रह तीन से चार, चार से पांच, पांच से छह आगे बढ़ते हैं, ये उल्टा चलता, सदैव वक्री रहता है। ऊपर का हिस्सा राहु का, नीचे का हिस्सा केतु का। सर्प का मुख और केतु को सर्प का पूंछ कहा जाता है। खैर, ये सब मान्यताएं हैं। हाँ, विष का नैसर्गिक कारक होता है, जहर का कारक होता है। अष्टमेश के साथ किसी भी रूप में तृतीयेश की युति हो और तृतीय का संबंध बने तो व्यक्ति मृत्यु, व्यक्ति की मृत्यु विष से होती है। तमाम चीजों का नैसर्गिक कारकत्व होता है। एक तरह से वायवीय, हवाई और मायावी और छलावा टाइप का ग्रह है, छाया है। जैसा आपका आकार होगा उसी तरह का इसकी छाया दिखाई दे जाएगी। तो तमाम तरह की इस तरह की धारणाएं हैं। आज मैं बताऊंगा कि केत राहु अगर पीड़ित है तो इसके लक्षण क्या होते हैं, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं। देखिए, राहु की पीड़ा होने पर आपके दांत बड़े ऊबड़ खाबड़ से हो जाएंगे। लक्षण नंबर एक, राहु अगर पीड़ित है तो आपको दांतों से संबंधित कुछ न कुछ दोष और पीड़ा, देखिए स्मेल से मतलब नहीं है, मुंह के अंदर से बदबू का कारक अलग प्लैनेट है, उसमें मरकरी का हाथ होता है। दांतों के शेप की बात हम कर रहे हैं, सिर्फ शेप तक आइएगा, बड़ा बारीक बारीक सा डिफरेंस होता है जहां प्लैनेट्स चेंज हो जाते हैं। अगर दांतों का शेप, आपका आकार गड़बड़ है तो इसका मतलब राहु आपका पीड़ित है। पहला पहचान, पहली लक्षण, सबसे फर्स्ट लक्षण हमने बता दिया। अगर राहु आपका पीड़ित है तो आप सदैव आतंकित रहेंगे, भयाक्रांत रहेंगे, आपके अंदर एक अननोन डर रहेगा, फियर रहेगा। अब विच काइंड ऑफ फियर, किस तरह का डर, डर रहेगा? कोई डर नहीं। सबसे बड़ा डर यही है <laughs> कि आपको समझ में नहीं आएगा कि आप डर काहे रहे। मतलब राहु पीड़ित है। राहु मजबूत होता है तो व्यक्ति बड़ा निडर होता है। सिकिया पहलवान रहेगा लेकिन भिड़ जाएगा ससुरा किसी से भी। ये राहु की मजबूती है कि वो दिलेर बनाता है, हिम्मती बनाता है, सुसाइड बॉम्बर बनाता है। अब आप कहेंगे कि सुसाइड बॉम्बर में दिलेरी कैसी? ऑब्वियसली यार दिलेरी, माने जिसको मौत का डर नहीं उससे बड़ा निडर कौन होता है। तो राहु के एक अच्छे संकेत के बारे में बता रहे हैं, ये अच्छाई है राहु की। मतलब एक आतंकवादी की अच्छाई क्या होती है? तो राहु को मैं आतंकवादी मान के चल रहा हूं ना। राहु प्रकारांतर से अच्छा हो जाता है, कभी अच्छा होता नहीं है। बहुत ध्यान से समझेंगे, सुनिएगा मत आज के कार्यक्रम को, ध्यान से समझेंगे तभी वहां पहुंच पाएंगे जहां हम पहुंचाना चाहते हैं। आतंकवादी बुरा होता है, जो आतंक मचाए वो आतंकवादी है, बुरा है। लेकिन अब बुरा अच्छा छोड़ दीजिए, एक आतंकवादी की जो क्वालिटी होती है वो क्या है? सबसे पहली क्वालिटी है निडरता। राहु अच्छा होता है तो बहुत निडर बनाता है, अदरवाइज विध्वंसक तो है ही है, डिस्ट्रक्टिव तो है ही है। हमेशा उल्टा चलने वाला ग्रह शुभ कैसे हो सकता है?
तो पीड़ित होगा तो ये भीरू प्रवृत्ति देता है, आपको डरपोक बनाता है, अनजाना सा डर आपके 24 घंटे दिमाग में चलता रहता है। ऐसे लोग रात में सूसू आने पर बाथरूम तक जाने में हाड़ कांप जाता है। बुढ़ापे में रहेंगे, मतलब 35-40 साल के रहेंगे, लेकिन बीबी की जगह कहेंगे कि बाथरूम तक चलोगी जरा सा। बहुतों को देखा मैंने, इतना डर लगता है, चाहे औरत हो चाहे आदमी, सबके लिए मैं बता रहा हूं। राहु अगर पीड़ित है तो डर जरूर लगेगा। दांतों की बनावट बुरी, नंबर एक, आपके अंदर डर समा जाता है, दूसरा लक्षण था। राहु पीड़ित होने का लक्षण नंबर तीन, झगड़ों में आप पिट जाते हैं। <laughs> ये भी राहु का पीड़ित लक्षण है। झगड़ा हुआ और आप खूब पिटा गए तो आपका राहु पीड़ित। आपने पटक के चढ़ बैठा, पटक के मारा, आपका राहु बलवान। राहु अगर आपका पीड़ित है तो आपका शरीर बड़ा अस्त व्यस्त रहेगा। देखते होंगे ना, बहुत लोग टाई लगाते हैं तो ये सरका लेते हैं, यहाँ पर बाल ऐसे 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 कर लेते हैं। लौंडे आजकल के जो स्कूल जाते हैं ये सातवीं आठवीं से लेकर के और ग्यारहवीं बारहवीं तक, क्या बोलते हैं उनको, फंकी स्टाइल। सालों का बाल पकड़ करके ना इसे चाई चुआ ऐसे काट दिया जाए समझ में आ जाएगा। <laughs> तो मतलब ये शर्ट यहाँ निकला है, यहाँ पर कहीं दबा हुआ है, तो आधा चेन के अंदर से शर्ट निकला है। <laughs> हमने ये भी देखा है कि चैनों के अंदर से शर्ट का इतना बड़ा टुकड़ा निकाल देते हैं ससुरे, माने हद है यार। ये कॉलर उठा लेंगे, मतलब ये क्या है, ये कुछ भी स्टाइल हो, जो रिप्ड जीन्स क्या होती है, 10-20 जगह फटही जीन्स, इन सब पीड़ित राहु के लक्षण है मित्रों। भगवान कसम आप कुंडली में देख लीजिए, ना सही निकले तो ब्राह्मण नहीं मैं, चैलेंज है मेरा, खुला चैलेंज है, देख लीजिए, उदाहरण देख लीजिएगा। तो हमारा स्वभाव ऐसा बन जाता है कि हमको लगता है कि हम स्टाइलिश हो रहे हैं, लगता है कि हम स्टाइलिश हो रहे हैं। तो ये लगना और होना <laughs> बड़ा अंतर होता है। जो लगता है वो है, ऐसा जरूरी थोड़ी ना है। अब एक वो पिक्चर देखे था <laughs> जिसमें सलमान खान ने उसको जो है कहा कि आपने इतनी बड़ी किताब लिखी है परेश रावल को, रेड्डी, परेश रावल को लगने लगा कि हम तो बहुत बड़े जो है इकोनॉमिस्ट हैं, वो होता नहीं है। तो, तो राहु ये भ्रामक प्लेनेट है, राहु भ्रम पैदा करता है। आ गया ना सही चीज? तो फटही जीन्स पहन करके कोई अच्छा कैसे लग सकता है? भ्रम तो है, आप कल्पना करो वास्तविकता क्या है। अगर इतनी अच्छी चीज है वो, तो शादी ब्याह में पहन के वैसे रहो, दुल्हा बन जाओ इसे पहन करके, फटहा जीन्स पहन के, काहे के लिए लहंगा और शेरवानी डालते हो? तो कहने का तात्पर्य वो वास्तविकता नहीं है। तो ये भ्रम ही राहु की पीड़ा है। हम भ्रम से बाहर आ जाएं तो सब कुछ अच्छा हो जाता है। तो फटहा कपड़ा, अस्त व्यस्त लाइफ स्टाइल, कमरा पूरा मैसअप। हमारे एक मित्र एक दिन कहे हमसे ऐसे ही, ठीक ठाक मित्र हमारे हैं, कि हम घर को ऐसा रखते हैं कि कोई आकर ये ना समझे कि हम मेहमान के घर आए हैं। मतलब उन्होंने घर को वो इतना अस्त व्यस्त रखते हैं कि अब उनकी अपनी फिलॉसफी है कि कोई अगर आएगा भाई बहुत करीने से सब कुछ सिस्टमेटिक रखा रहेगा तो किसी को लगेगा कि अरे हम यहाँ कहाँ आ गए। अब चद्दर यहाँ फेंका हुआ है, तकिया यहाँ फेंकी है, चप्पल दस ठो इधर उधर फेंके हुए हैं, अजीब सी गंध आ रही घर से, तो कोई भी कहेगा कि नहीं तो हम अपने घर में आ गए। नहीं, ऐसा नहीं है, लगता ऐसा है, सच्चाई ये थोड़ी ना है। सब कुछ सलीके से रहना, सिस्टमेटिक रहना, करीने से रहना, ये शुभ होता है। तो अगर बहुत मैसअप आपका घर है, बहुत बिखरा है, अस्त व्यस्त है, एक शरीर हमने बताया अस्त व्यस्त रहना राहु की पीड़ा, घर का अस्त व्यस्त रहना ये भी राहु की बहुत बड़ी पीड़ा होती है। तो आपको इस चीज को समझना होगा कि राहु को पीड़ित भोग रहे हैं तो अब उसको अपनी सोच और विचार से ठीक करने की कोशिश शुरू कर दीजिए। राहु की पीड़ा कारावास ले जाती है, जेल ले जाती है, जेल आप जाएंगे ही जाएंगे। राहु पर सौम्य ग्रहों की दृष्टि है तो थाने से वापस आ सकते हैं, ले दे करके छूट जाते हैं। किसी भी तरह की भ्रामक स्थिति जीवन में राहु है, किसी भी तरह की भ्रामक स्थिति, किसी भी तरह डर की स्थिति। कुछ इस, आ, लोगों को वो एक बीमारी होती है ना जिसमें वो खूब ज़्यादा शरीर धुलते हैं, कपड़ा धुलते हैं, धुलते धुलते मर जाते हैं, थक जाते हैं, राहु होता है, क्योंकि वहाँ एक भ्रम है, वहाँ एक भ्रम है। थैंक यू सो मच इस भ्रम की स्थिति में आने के लिए और हमारे साथ भ्रम को जीने के लिए। और ज्योतिष का जो योग है वो आपके लिए शुभता दे, यही हम आपसे ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। पीड़ित राहु से बचने के लिए आपको बस एक ही उपाय है, गौ की दबा की सेवा करिए, सात्विक रहिए, पत्थर सत्यानाश करते हैं, जिंदगी में कभी गोमेद मत पहनिएगा, गोमेद आपके लिए घातक रहेगा। मुलाकात करने के लिए बिल्कुल समय चल रहा है, आप हमसे मुंबई में मुलाकात कर सकते हैं, आज और कल दो दिन अभी मुंबई में है, इसके बाद गाज़ियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं एक मार्च से बारह तेरह मार्च तक। Thank you so much प्यार बनाए रखने के लिए। नमस्कार, श्री राधे।